नमस्कार, Money9 के खास वीकली शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर। कंपनीनामा एक ऐसा शो है जिसमें हम आपको कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी पूरे हफ्ते की बड़ी खबरें तो बताते ही हैं, साथ ही विवादों से जुड़ी खबरों से भी अपडेट करवाते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन द रडार में। तो आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर की ओर बढ़ते हैं। नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल यानी एनसीएलटी ने HDFC लिमिटेड के HDFC Bank के साथ प्रस्तावित मर्जर के लिए शेयरधारकों की मंजूरी के लिए बैठक बुलाने पर सहमति दे दी है। दोनों कंपनियों के मर्जर को मंजूरी देने के लिए शेयरधारकों की बैठक 25 नवंबर को बुलाने की मंजूरी दी गई है। इसके अलावा वित्त वर्ष 2023 की दूसरी तिमाही के नतीजों के बाद HDFC Bank के सीएफओ श्रीनिवासन वैद्यनाथन ने कहा कि HDFC लिमिटेड और HDFC Bank का मर्जर पहले की निर्धारित डेडलाइन से एक तिमाही या कुछ महीने पहले पूरा हो सकता है। वित्त वर्ष 2024 की दूसरी या तीसरी तिमाही के पहले के इंडिकेशन के मुकाबले अब यह मर्जर पहली या दूसरी तिमाही में पूरा हो सकता है। 17 अक्टूबर को HDFC लिमिटेड और HDFC Bank के शेयर करीब आधा फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुए थे। दूसरी खबर, एविएशन कारोबार में अपनी पकड़ को और मजबूत करने के लिए अदानी ग्रुप ने इस हफ्ते बड़ी घोषणा की है। 2019 में 6 एयरपोर्ट्स की बोली जीतकर अदानी ग्रुप ने एविएशन सेक्टर में कदम रखा था और अब ये ग्रुप हवाई जहाजों की मेंटेनेंस, मुरम्मत और ओवरहोलिंग यानी एमआरओ के कारोबार में उतरने जा रहा है। Adani defence system and technology यानी एडीएसटीएल ने एमआरओ बिजनेस से जुड़ी कंपनी एयरवर्क्स को खरीदने के लिए 400 करोड़ रुपए में सौदा किया है। एक अनुमान के मुताबिक देश में 2031 तक एमआरओ कारोबार 4 अरब डॉलर को पार कर जाएगा, जो 2021 में 1.7 अरब डॉलर था। आपको बता दें कि अडानी ग्रुप नागपुर में देश की पहली कॉम्प्रिहेंसिव एयरक्राफ्ट एमआरओ फैसिलिटी की स्थापना कर रही है और इंडामर्क के साथ पार्टनरशिप के जरिए हवाई जहाजों की मेंटेनेंस से जुड़ी सेवाएं मुहैया करवाती है। 19 अक्टूबर को अदानी एंटरप्राइजेस का शेयर हल्की कमजोरी के साथ बंद हुआ था। तीसरी खबर, मेट्रो कैश एंड कैरी के भारत के कारोबार को खरीदने के लिए हो सकता है कि केवल रिलायंस इंडस्ट्रीज ही फाइनल बोली जमा करे। ऐसा इसलिए क्योंकि थाईलैंड के सीपी ग्रुप की इस दौड़ से बाहर होने की संभावना है। आपको बता दें कि मेट्रो एजी के लिए फाइनल बोली इस महीने के अंत तक जमा हो सकती है, पर रिपोर्ट्स ऐसी भी हैं कि जर्मनी की यह कंपनी मनचाहे वैल्यूएशन मिलने पर ही अपना कारोबार बेचेगी। अगर ऐसा नहीं हुआ तो किसी पीई फर्म को छोटी हिस्सेदारी भी बेची जा सकती है। आपको बता दें कि मेट्रो के कैश एंड कैरी कारोबार को खरीदने के लिए आरआईएल ने 5,600 करोड़ रुपए और सीपी ग्रुप ने करीब 8,000 करोड़ रुपए की बोली लगाई है, जो मेट्रो की उम्मीद के आसपास ही है। 17 अक्टूबर को आरआईएल का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। चौथी खबर, दिवालिया प्रक्रिया से गुजर रही रिलायंस कैपिटल की life insurance company Reliance Nippon Life को खरीदने की दौड़ में आदित्य बिरला कैपिटल या एबी कैपिटल भी शामिल हो गई है। एबी कैपिटल ने Reliance Nippon Life insurance company यानी आरएनएलआईसी में रिलायंस कैपिटल का इक्यावन फीसदी हिस्सा खरीदने की पेशकश की है। आरएनएलआईसी में बाकी बची उनचास फीसदी हिस्सेदारी जेवी पार्टनर जापान की निप्पॉन लाइफ के पास है, पर रिपोर्ट्स के मुताबिक निप्पॉन लाइफ इस जेवी को किसी अन्य कंपनी के साथ विलय करने के पक्ष में नहीं है और विलय की बजाय निप्पॉन लाइफ इस जेवी में रिलायंस कैपिटल का इक्यावन फीसदी हिस्सा खरीदने के लिए किसी स्ट्रेटेजिक पार्टनर की तलाश में है। सत्रह अक्टूबर को आदित्य बिरला कैपिटल का शेयर करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। पांचवी खबर की ओर बढ़ते हैं। मुंबई की फैशन रिटेलर वीमार्ट रिटेल ने online market place lime road को खरीदने की घोषणा की है। वीमार्ट रिटेल ने यह अधिग्रहण स्लम्प सेल यानी मंदी बिक्री के आधार पर इकतीस करोड़ रुपए में किया है। वीमार्ट रिटेल के मैनेजिंग डायरेक्टर ललित अग्रवाल के मुताबिक लाइम रोड की खरीद से कंपनी की ऑनलाइन बिक्री बढ़ेगी, क्योंकि रिटेल में ग्राहक ऑनलाइन की ओर शिफ्ट हो रहे हैं। लाइम रोड के विस्तार और इस कंपनी को मुनाफे में लाने के लिए वीमार्ट कुल डेढ़ सौ करोड़ रुपए का निवेश भी करेगी। अठारह अक्टूबर को वीमार्ट रिटेल का शेयर करीब सवा एक फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। छठी खबर, फार्मा कंपनी हेट्रो ने जॉनसन एंड जॉनसन यानी जे एंड जे के तेलंगाना प्लांट का अधिग्रहण कर लिया है। दोनों कंपनियों के बीच यह सौदा एक सौ तीस करोड़ रुपए में हुआ है। साथ ही इस प्लांट के अपग्रेडेशन पर हेट्रो छह सौ करोड़ रुपए का अतिरिक्त निवेश भी करेगी। जे एंड जे का भारत में ये सबसे बड़ा प्लांट है जो दो हज़ार सोलह में बनकर तैयार हुआ था, पर स्लो डाउन और मांग की कमी के चलते ये प्लांट जब से बना है तब से खाली पड़ा है, जिसे अब स्लम्प सेल बेसिस पर बेच दिया गया है। आपको बता दें कि जॉनसन एंड जॉनसन की ओर से ये दूसरा प्लांट है जिसकी भारत में बिक्री की गई है। दो हज़ार इक्कीस बाईस में स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट फैसले के तहत कंपनी ने अपने बद्दी हिमाचल प्रदेश के मेडिकल डिवीजन यूनिट को भी बेच दिया था। सातवीं खबर, कर्ज से जूझ रही आंध्रा सीमेंट्स को खरीदने की दौड़ में दालमिया भारत और सागर सीमेंट्स के नाम सबसे आगे हैं। कर्ज का भुगतान ना कर करने के चलते जेपी ग्रुप की इस कंपनी आंध्रा सीमेंट्स के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया चल रही है। जुलाई दो हज़ार बाईस में दालमिया भारत और सागर सीमेंट्स ने इस कंपनी को खरीदने के लिए बोलियां जमा की थी। वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस में आंध्रा सीमेंट्स को कुल दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए का घाटा हुआ था। इस कंपनी पर लेंडर्स का करीब बारह करोड़ डॉलर का कर्ज बकाया है और इस कंपनी की वैल्यू सवा चार से करीब पांच करोड़ डॉलर के आसपास आकी जा रही है। अठारह अक्टूबर को दालमिया भारत का शेयर हल्की मजबूती और सागर सीमेंट्स का शेयर आधा फीसदी से ज्यादा की कमजोरी के साथ बंद हुआ था। आठवीं खबर, जी एंटरटेनमेंट के सबसे बड़े शेयरधारक Invesco ने कंपनी में करीब साढ़े पांच फीसदी हिस्सेदारी को तेरह सौ छियानवे करोड़ रुपए में बेच दिया है। यह हिस्सा बिक्री ब्लॉक डील के जरिए दो सौ तिरसठ रुपए सत्तर पैसे प्रति शेयर के भाव पर बेची गई है। इस ब्लॉक डील से पहले या तीस जून तक Invesco के पास इस कंपनी का करीब दस फीसदी के आसपास का हिस्सा था, यानी कि ब्लॉक डील के जरिए Invesco ने कंपनी में अपना लगभग आधा हिस्सा बेच दिया है। Morgan Stanley, Citi Group, Bank of America, Avendus और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड समेत कुछ निवेशकों ने इस ब्लॉक डील में जी एंटरटेनमेंट की हिस्सेदारी खरीदी है। अठारह अक्टूबर को जी एंटरटेनमेंट का शेयर करीब तीन फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। अगली खबर, Railways ने department of investment and public asset management यानी दीपम को अपनी दो कंपनियों के विलय के लिए रेफर किया है। इन दोनों कंपनियों में आईआरसीटीसी और रेलटेल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया शामिल हैं। दोनों कंपनियां शेयर बाजार में लिस्टेड होने के चलते विलय का फैसला दीपम पर छोड़ दिया गया है। दरअसल रेलवे ये सुनिश्चित करना चाहता है कि अपनी दो अलग अलग क्षेत्रों में काम कर रही कंपनियों के विलय से कंपनियों के कामकाज और निवेशकों पर कोई असर ना पड़े। 18 अक्टूबर को आईआरसीटीसी का शेयर करीब आधा फीसदी चढ़कर और रेलटेल का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। दसवीं खबर, देश की सबसे बड़ी गैस ट्रांसमिशन और सरकारी कंपनी गेल ने कर्ज से जूझ रही जेबीएफ पेट्रोकेमिकल को खरीदने की बोली जीती है। जेबीएफ के 100 फीसदी कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स यानी सीओसी ने गेल की बोली को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा कंपनी को खरीदने की दौड़ में ओएनजीसी, रिलायंस, इंडियन ऑयल समेत कई कंपनियां शामिल थी। जेबी पेट्रोकेमिकल पर लेंडर्स यानी कर्जदाताओं का करीब पांच हजार करोड़ रुपए का कर्ज बकाया है। जेबी पेट्रोकेमिकल्स को सितंबर 2008 में मैंगलोर स्पेशल इकोनॉमिक जोन में करीब सवा एमटीपीए क्षमता का प्यूरिफाइड टेरेफ्थैलिक एसिड प्लांट लगाने के लिए स्थापित किया गया था। आईडीबीआई बैंक का इस कंपनी में सबसे बड़ा एक्सपोजर है। इसके अलावा Indian Overseas Bank, Bank of Baroda, Exim Bank और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया भी इस कंपनी के बैंकर्स में शामिल है। 18 अक्टूबर को गेल का शेयर मजबूत बाजार में भी हल्की गिरावट के साथ दिन के निचले स्तर पर जाकर बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, आईटीसी ने डायरेक्ट टू कंज्यूमर यानी D to C baby care brand Mother Sparsh में 13.5 करोड़ रुपए का अतिरिक्त निवेश किया है। इस निवेश के जरिए आईटीसी का मदर स्पर्श में हिस्सा मौजूदा 16 फीसदी से बढ़कर 22 फीसदी हो गया है। यही नहीं, मदर स्पर्श की सीरीज बी फंडिंग राउंड में 90 से 100 करोड़ रुपए जुटाने के लिए निवेशकों के साथ बातचीत भी चल रही है। पिछले साल नवंबर में मदर स्पर्श ने सीरीज ए फंडिंग राउंड में आईटीसी से रकम जुटाई थी। बीते पांच दिन में आईटीसी का शेयर करीब पौने छह फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। बारहवीं खबर, देश की चौथी सबसे बड़ी आईटी कंपनी विप्रो ने विप्रो कंज्यूमर केयर वेंचर्स के जरिए इंडोनेशिया के एक स्टार्टअप यूविट में निवेश किया है। आपको बता दें कि Wipro consumer care and lighting की वेंचर फंडिंग सब्सिडरी है विप्रो कंज्यूमर केयर वेंचर्स। वहीं यूविट बच्चों और एडल्ट्स के लिए गमीज फॉर्मेट में न्यूट्रास्यूटिकल और वेलनेस प्रोडक्ट्स ऑफर करता है। साउथ ईस्ट एशिया के किसी स्टार्टअप में कंपनी की ओर से यह पहला सीधा निवेश है। 20 अक्टूबर को विप्रो का शेयर करीब एक फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। तेरहवीं खबर, नो फ्रिल एयरलाइन Spicejet ने अपने Pilots की सैलरी को बढ़ाने की घोषणा की है। 80 घंटे की उड़ान वाले Pilots की मंथली सैलरी को बढ़ाकर सात लाख रुपए महीना कर दिया गया है। सैलरी में बढ़ोतरी अगले महीने यानी 1 नवंबर से लागू होगी। इस सैलरी हाइक के बाद Pilots की सैलरी प्री कोविड स्तर से भी ज्यादा हो जाएगी। इसके अलावा ट्रेनर्स और सीनियर फर्स्ट ऑफिसर्स की सैलरी में भी बढ़ोतरी की गई है। पर एक पूर्व पायलट के मुताबिक पायलट शायद हर महीने 80 घंटे की उड़ान नहीं भर पाएंगे। 18 अक्टूबर को खबर आने के बाद Spicejet का शेयर करीब आधा फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। तो ये थी इस हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं हमारे खास सेगमेंट ऑन द रडार का। इस खास सेगमेंट में हम कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों पर फोकस करते हैं जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ होता है। ये खबरें इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन खबरों का शेयरों की कीमतों पर सीधा असर होता है, जिससे आपका फायदा और नुकसान दोनों जुड़े हुए होते हैं। आइए इन्हीं खबरों पर नजर डाल लेते हैं। पहली खबर, कर्ज और रेजोल्यूशन प्रक्रिया में देरी से जूझ रही रिलायंस कैपिटल को लेकर तीन खबरें आई हैं। पहला, इस कंपनी की subsidiary company Reliance commercial finance limited यानी आरसीएफएल की रेजोल्यूशन प्रक्रिया पूरी हो गई है। घरेलू एनबीएफसी कंपनी ऑथम इन्वेस्टमेंट ने आरसीएफएल को एक करोड़ रुपए की रकम में खरीद लिया है। रिलायंस कैपिटल की ये पहली सब्सिडरी है जिसका सफलतापूर्वक समाधान कर लिया गया है। आपको बता दें कि आरसीएफएल का नाम बदलकर रिलायंस मनी हो गया है और इस कंपनी के पास 11,000 करोड़ रुपए के एयूएम्स हैं। साथ ही एनसीएलटी ने कंपनी के कर्ज रेजोल्यूशन की प्रक्रिया पूरी करने की डेडलाइन 1 नवंबर से बढ़ाकर जनवरी 2023 तक कर दी है। कर्ज रेजोल्यूशन की डेडलाइन को तीसरी बार बढ़ाया गया है क्योंकि लेंडर्स बोलीदाताओं से बेहतर ऑफर की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा तीसरी खबर में पीई फर्म से बेहतर पैसे पाने के लिए एडमिनिस्ट्रेटर ने कंपनी की फाइनेंशियल सर्विसेज होल्डिंग कंपनी को चार अलग-अलग कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज यानी सीआईसीज में रिस्ट्रक्चर करने का प्रस्ताव रखा है, जिसके लिए आरबीआई की मंजूरी भी मांगी गई है। दूसरी खबर का रुख करते हैं। किरलोस्कर परिवार के झगड़े में नए इल्जाम लगाए जा रहे हैं और इसने एक नया रूप ले लिया है। दरअसल किर्लोस्कर न्यूमैटिक और किर्लोस्कर ऑयल इंजन्स को हेड करने वाले दो भाइयों राहुल और अतुल किर्लोस्कर ने अपने तीसरे भाई संजय किर्लोस्कर की कंपनी किर्लोस्कर ब्रदर्स के खिलाफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस से जुड़े आरोप लगाए हैं। दोनों भाइयों ने कहा है कि सैट ने इन दोनों के खिलाफ अक्टूबर 2020 के सेबी के इनसाइडर ट्रेडिंग से जुड़े फैसले को रद्द कर दिया है। दोनों भाइयों ने किर्लोस्कर ब्रदर्स से 2016 से चल रहे विवाद के बाद से professional legal expenses and consultancy charges की ओर की गई दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की पेमेंट के तर्क को उचित साबित करने की भी मांग की है। हालांकि किर्लोस्कर ब्रदर्स यानी केबीएल ने इन आरोपों को खंडित किया है। केबीएल के मुताबिक 2500 करोड़ रुपए से ज्यादा के कंसोलिडेटेड टर्नओवर वाली कंपनी की ओर से पिछले सात साल में करीब 70 करोड़ रुपए की लीगल फीस का भुगतान किया जाना लॉजिकल है और लगाए गए किसी भी आरोप का समर्थन नहीं करता है। 17 अक्टूबर को किर्लोस्कर ब्रदर्स का शेयर चार फीसदी से ज्यादा गिरकर पर किर्लोस्कर न्यूमैटिक और किर्लोस्कर ऑयल इंजन्स के शेयर दो से पौने छह फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुए थे। तीसरी खबर, 5600 करोड़ रुपए के एनएसईएल घोटाला मामले में छोटे निवेशकों को बड़ी राहत मिली है। Maharashtra protection of interest of depositors यानी एमपीआईडी कोर्ट ने एनएसईएल मामले में छोटे निवेशकों को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने पहले छोटे निवेशकों का पैसा वापस किए जाने का आदेश जारी किया है। एनएसईएल के 2040 छोटे ट्रेडर्स का 10 से 20 लाख रुपए का बकाया है। हालांकि पिछले हफ्ते के फैसले में एमपीआईडी ने कॉर्पोरेट्स और पार्टनरशिप्स को भुगतान किए जाने से बाहर रखा था। आपको बता दें कि एनएसईएल के पेमेंट डिफॉल्ट के बाद निवेशकों के करोड़ों रुपए फंस गए थे। अभी अथॉरिटीज के पास करीब 250 करोड़ रुपए पड़े हैं जिन्हें निवेशकों में बांटा जाना है। इस भुगतान से कुल 12,735 ट्रेडर्स में से बहत्तर फीसदी यानी नौ हजार एक सौ तिरानवे ट्रेडर्स को पूरा भुगतान हो जाएगा। चौथी खबर, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई ने सरकारी power trading firm PTC India और उसकी subsidiary PTC India financial services यानी पीएफएस के शेयरों को ट्रेड टू ट्रेड या टी टू टी सेगमेंट में शिफ्ट करने की चेतावनी जारी की है। दरअसल बीएसई के मुताबिक इन दोनों कंपनियों ने सेबी के खुलासों और लिस्टिंग से जुड़े नियमों को पूरा नहीं किया है। 12 अक्टूबर को जारी नोटिस में बीएसई ने कहा कि 19 अक्टूबर तक नियमों का पालन ना होने की स्थिति में 25 अक्टूबर से इन दोनों शेयरों की स्क्रिप्ट्स को डाउनग्रेड कर Z या फिर ZP या ZY या MT ग्रुप में शिफ्ट कर दिया जाएगा। बीएसई के मुताबिक इन दोनों कंपनियों ने मार्च और जून तिमाही के नतीजे अभी तक घोषित नहीं किए हैं। 18 अक्टूबर को पीटीसी इंडिया का शेयर हल्की बढ़त के साथ और पीटीसी इंडिया फाइनेंशियल सर्विसेज का शेयर सपाट बंद हुआ था। पांचवी खबर, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी सीसीआई ने बुधवार को online travel firm Make My Trip, hospitality service provider OYO और गो आईबीबो पर कुल तीन सौ बानवे करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। मेक माई ट्रिप और गो आईबीबो पर 223 करोड़ रुपए और ओयो पर करीब एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। होटल एसोसिएशन ने आरोप लगाया था कि मेक माई ट्रिप की तरफ से ओयो को अपने प्लेटफॉर्म पर विशेष तरजीह दी जाती है। इस आरोप के बाद 2019 से सीसीआई दोनों कंपनियों की जांच कर रहा था और जांच के बाद ये जुर्माना लगाया गया है। छठी खबर, अदानी ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अदानी एंटरप्राइजेस को एयरपोर्ट लीज करने के खिलाफ केरल सरकार की अर्जी को खारिज कर दिया है। दरअसल केंद्र सरकार ने तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट की लीज अदानी एंटरप्राइजेस को दी थी। इस फैसले के खिलाफ केरल सरकार ने हाईकोर्ट में अर्जी दी थी, पर 19 अक्टूबर 2020 को फैसला केरल सरकार के पक्ष में ना आने के चलते इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी। 18 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद अदानी एंटरप्राइजेस का शेयर ढाई फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। चलिए, ये तो थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए अब आगे बढ़ते हैं और स्टार्टअप स्पेस की बात करते हैं स्टार्टअप अपडेट में। पहली खबर, देश के सबसे बड़े एडटेक स्टार्टअप Byju's ने अपने मौजूदा निवेशकों से 25 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। 10 करोड़ डॉलर से ज्यादा के पूंजी निवेश के साथ कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी यानी QIA ने इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व किया, जिसमें टाइगर ग्लोबल और सुकोया कैपिटल ने भी हिस्सा लिया था। इस राउंड में Byju's ने कुछ मौजूदा निवेशकों की ओर से सेकेंडरी सेल के जरिए अपने शेयर बेचने की भी रिपोर्ट सामने आई है। माना जा रहा है कि इस राउंड में Byju's ने 22 अरब डॉलर के पिछले राउंड के वैल्यूएशन पर पूंजी हासिल की है, पर मौजूदा निवेशकों ने इस वैल्यूएशन से डिस्काउंट पर अपने शेयर बेचे हैं। Byju's की इस रकम का इस्तेमाल पीई फर्म ब्लैकस्टोन का बकाया चुकाने के लिए करने की योजना है। इससे पहले मार्च 2022 में Byju's ने अपने पिछले फंडिंग राउंड में 10 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई थी। दूसरी खबर, आईटी सेक्टर की इंडस्ट्री बॉडी नैसकॉम की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में मौजूद साढ़े चार सौ से ज्यादा वेब थ्री स्टार्टअप्स ने अप्रैल 2022 तक पिछले दो साल में 1.3 अरब डॉलर की रकम जुटाई है। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भारत का ग्लोबल वेब थ्री टैलेंट में ग्यारह फीसदी से ज़्यादा का हिस्सा है और इस तरह भारत दुनिया में वेब थ्री टैलेंट पूल वाला तीसरा सबसे बड़ा देश है। यही नहीं, पचास फीसदी से ज़्यादा की सालाना ग्रोथ के साथ 2015 से अब तक देश में 170 से ज़्यादा नए वेब थ्री स्टार्टअप्स रजिस्टर हुए हैं। तीसरी खबर, इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाने वाली कंपनी एथर एनर्जी ने ताज़ा फंडिंग राउंड में पांच करोड़ डॉलर की रकम हासिल की है। कंपनी के मौजूदा निवेशक कैलेडियम इन्वेस्टमेंट ने इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व किया। ताज़ा फंडिंग राउंड के बाद एथर एनर्जी का वैल्यूएशन 70 से 80 करोड़ डॉलर के आसपास आंका जा रहा है। जानकारों के मुताबिक ताज़ा फंडिंग राउंड मई में जुटाई गई 12.8 करोड़ डॉलर की रकम का ही विस्तार है, जिसमें हीरो मोटोकॉर्प और भारत की sovereign wealth fund national investment and infrastructure fund यानी एनआईआईएफ ने हिस्सा लिया था। रकम का इस्तेमाल 4 लाख यूनिट की सालाना क्षमता वाले दूसरे प्लांट को शुरू करने पर होगा। वित्त वर्ष 2023 में कंपनी की कुल आय वित्त वर्ष 2022 के 408 करोड़ रुपए से दो गुना से ज्यादा बढ़कर 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। चौथी खबर, पी फर्म केकेआर की फिनटेक स्टार्टअप रेजर पे में निवेश करने के लिए बातचीत चल रही है। अगर ये डील फाइनल हुई तो रेजर पे के कुछ मौजूदा अर्ली स्टेज निवेशकों की हिस्सेदारी खरीद सकता है। इसके अलावा कंपनी के अन्य निवेशकों समेत केकेआर इस कंपनी के प्राइमरी फंडिंग राउंड में भी हिस्सा ले सकता है। इस फंडिंग राउंड के जरिए रेजर पे की 7.8 अरब डॉलर के वैल्यूएशन पर 12.5 करोड़ डॉलर जुटाने की योजना है। साढ़े बारह करोड़ डॉलर में से 6 से 7 करोड़ डॉलर की रकम का इस्तेमाल वाई कॉम्बिनेटर के शेयर खरीदने पर होगा और बाकी रकम का इस्तेमाल अधिग्रहण पर किया जाएगा। पांचवी खबर, फिटनेस सास प्लेटफॉर्म फिटबड ने सीड फंडिंग राउंड में 34 लाख डॉलर की पूंजी जुटाई है। फिटबड इस राउंड से जुटाई रकम का इस्तेमाल प्रोडक्ट डेवलपमेंट, क्लाइंट ग्रोथ में तेजी लाने, अपने ताकतवर और इनोवेटिव प्रोडक्ट के जरिए global health and fitness industry को डिसरप्ट करने में करेगा। Fitbud health and fitness industry की दो मूल दिक्कतों को दूर करता है। फिटबड फिटनेस कोचेस को अपने ग्राहकों के साथ बेहतर तरीके से एंगेज करने और उनको बड़े पैमाने पर बनाए रखने में मदद करता है। छठी खबर, छोटे और मिड साइज बिजनेसेस को फंडिंग मुहैया कराने वाली कंपनी प्रॉग कैप ने सीरीज सी फंडिंग राउंड में 5 करोड़ डॉलर की रकम जुटाई है। नई दिल्ली की प्रॉगकैप ने जून में सीरीज सी फंडिंग राउंड की शुरुआत की थी, जिसमें इस कंपनी को 5 करोड़ डॉलर का निवेश मिला था। इस राउंड में 20 करोड़ डॉलर के पिछले राउंड के मुकाबले कंपनी का वैल्यूएशन 3 गुना बढ़कर 60 करोड़ डॉलर हो गया है। ताज़ा फंडिंग राउंड में Google, Tiger Global, Creation Investments और सिकोया कैपिटल के अलावा ग्रोएक्स, सिबिल चेयरमैन एमवी नायर और 9 यूनिकॉर्न्स ने भी हिस्सा लिया था। सातवीं खबर, बिजनेसेस के लिए फाइनेंशियल मॉडलिंग सॉफ्टवेयर मुहैया कराने वाली कंपनी ड्राइव ट्रेन एआई ने ताजा फंडिंग राउंड में 1.5 करोड़ डॉलर की रकम हासिल की है। इस रकम का इस्तेमाल प्रोडक्ट डेवलपमेंट में तेजी लाने के साथ साथ गो टू मार्केट टीम के विस्तार पर किया जाएगा। 2021 में आलोक गोयल, तरकेश्वर ठाकुर और सौरभ भगत की ओर से स्थापित ड्राइव ट्रेन एआई कारोबारों को उनके मौजूदा हालात का आकलन करने के साथ साथ लिए गए फैसलों से भविष्य में होने वाले प्रभाव का अनुमान लगाने में भी मदद करता है। इससे कारोबारियों को बेहतर फैसले लेने में मदद मिलती है। आठवीं खबर, ब्लॉकचेन स्टार्टअप शर्डियम ने सीड फंडिंग राउंड में 1.82 करोड़ डॉलर की पूंजी जुटाई है। इस फंडिंग राउंड में Jane Street, the Spartan Group, Big Brain Holdings, DFG और फोरसाइट वेंचर्स समेत करीब 50 निवेशकों ने हिस्सा लिया। शर्डियम के मुताबिक इस रकम का इस्तेमाल कंपनी की रिसर्च और मार्केटिंग एफर्ट्स को बढ़ाने के साथ साथ प्रोडक्ट और डिजाइन डेवलपमेंट टीम के विस्तार पर होगा। क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज वजीरएक्स के फाउंडर निश्चल शेट्टी की ओर से फरवरी 2022 में स्थापित शर्डियम एथेरियम जैसे बेस लेवल ब्लॉकचेन्स की तुलना में कहीं बेहतर स्केलिंग कैपेबिलिटी मुहैया करवाता है। नौवीं खबर, पुराने या second hand two wheeler e market place BeepKart ने ताजा फंडिंग राउंड में 90 लाख डॉलर की रकम जुटाई है। इस फंडिंग राउंड का नेतृत्व वर्टेक्स वेंचर्स ने किया। जुटाई गई रकम का इस्तेमाल कारोबार, ग्राहक अनुभव, इंटरनल प्रोडक्ट्स एंड सिस्टम के साथ साथ ब्रांडिंग और ऑपरेशंस के विस्तार पर होगा। कोविड महामारी के दौरान पुरानी कारों के मार्केट में काफी तेज बढ़ोतरी हुई थी। फ्रॉस्ट एंड सलिवन की एक स्टडी के मुताबिक वित्त वर्ष 2025 तक यूज्ड कार मार्केट का साइज न्यू कार सेगमेंट से दो गुना से भी ज्यादा हो जाएगा। किसी बड़ी टेक कंपनी के इस सेगमेंट में मौजूद ना होने को बीपकार्ट एक बड़े मौके के तौर पर देख रहा है। आखिरी खबर, बेंगलुरु की हेल्थ टेक फर्म इंडीजीन ने यूएस की health care marketing agency Cult Health को खरीद लिया है। यह अधिग्रहण कल्ट हेल्थ की यूएस की सब्सिडरी आईएलएसएल इनकॉर्पोरेट के जरिए किया गया है, पर दोनों कंपनियों ने इस डील की रकम का खुलासा नहीं किया है। वित्त वर्ष 2022 में 22.3 करोड़ डॉलर की बिक्री के साथ इंडीजीन लाइफ साइंसेज कंपनियों को सेवाएं देने वाली सबसे तेजी से ग्रो करने वाली डिजिटल कंपनी है। चलिए, तो ये थी पूरे हफ्ते की कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। उम्मीद है आपको कंपनीनामा का इस हफ्ते का एपिसोड पसंद आया होगा और तमाम बड़ी खबरों की भी जानकारी मिल गई होगी। आपको हमारा आज का ये शो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक और अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि हम इस शो को और बेहतर बना सकें। इसी के साथ अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।